राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको ज्येष्ठ मास की गणेश चतुर्थी व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आप हर महीने की चौथ का व्रत करते हैं तो आपको व्रत के साथ में चौथ माता की गणेश चौथ की कहानी भी सुननी चाहिए। इससे व्रत के साथ कहानी सुनने का भी पूरा फल मिलता है। कथा इस प्रकार है। प्राचीन काल में पृथ्वी पर राजा पृथु राज्य करते थे। राजा पृथु के राज्य में जयदेव नाम का एक ब्राह्मण था। ब्राह्मण के चार पुत्र थे। चारों का विवाह हो चुका था। बड़ी पुत्र वधू गणेश चौथ का व्रत करना चाहती थी। बड़ी पुत्र वधू बड़ी ही धार्मिक थी। एक दिन जब वह मंदिर जा रही थी तो वहाँ उसने औरतों को हर महीने की चौथ का व्रत करते हुए देखा। तब उसने उन औरतों से पूछा कि आप यह सब क्या कर रहे हो और इसके करने से क्या फल मिलता है? तब गांव की सभी औरतें बोली कि बहू, हम सभी हर महीने की चौथ का व्रत करते हैं और अभी हम गणेश चौथ की कहानी सुन रहे हैं और पूजा कर रहे हैं। तब ब्राह्मण की बड़ी पुत्र वधू ने उनसे पूछा कि इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है? तब उनमें से एक बूढ़ी औरत ने कहा कि बहू, इस व्रत को करने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, बच्चों को नौकरियां लगती है और बुजुर्गों को बैकुंठ का वास मिलता है। तब ब्राह्मण की बड़ी पुत्र वधू ने कहा कि मेरा भी एक पुत्र है और वह विवाह लायक है, लेकिन उसकी शादी नहीं हो पा रही है। अगर मैं यह व्रत करूंगी तो क्या मेरे पुत्र का विवाह भी जल्दी हो जाएगा? तब सभी औरतों ने कहा कि बहू, तुम व्रत करो और सारी चिंताएं भगवान गणेश पर छोड़ दो। गणेश भगवान और चौथ माता सबका कल्याण करती है। तब उसने व्रत की पूरी पूजा विधि पूछी और घर आकर ब्राह्मण की बड़ी पुत्र वधू ने अपनी सास से कहा कि सासू माँ, आज मैंने मंदिर में औरतों को पूजा करते हुए देखा। वे सभी हर महीने की चौथ का व्रत करती हैं और पूजा करती हैं। और उन्होंने कहा कि इस व्रत को करने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, बच्चों की नौकरियां लगती है और बुजुर्गों को बैकुंठ का वास मिलता है। लेकिन सास ने कहा कि मेरे घर में जो नियम चलते हैं केवल वही चलेंगे, कोई नया नियम लागू नहीं होने दूंगी। जब तक मैं जिंदा हूँ कोई गणेश चौथ का व्रत नहीं करेगा। बड़ी बहू मन ही मन उदास हो गई और हर महीने की चौथ आती तो वह गणेश भगवान से अपना दुख सुनाने लगी। तब एक दिन गणेश भगवान ने उसकी विनती सुनी और बड़ी बहू के पुत्र को गणेश भगवान ने गायब करवा दिया। पूरे घर में उदासी छा गई। सभी पुत्र को और पोते को ढूंढने में लग गए। पूरे गांव भर में बड़ी बहू के पुत्र को खोजा गया, लेकिन वो कहीं नहीं मिला। तब बड़ी बहू ने अपनी सासू माँ से कहा कि सासू माँ, आप मुझे हर महीने की चौथ का व्रत करने देवें। हो सकता है कि यह भगवान गणेश और चौथ माता का अपमान करने से हुआ हो। हो सकता है कि भगवान गणेश और चौथ माता हम पर प्रसन्न हो जावें और हमें हमारा बेटा वापस मिल जाए। सास ससुर को अपने पोते से बड़ा स्नेह था, अतः उन्होंने अपनी बड़ी बहू को व्रत करने की आज्ञा दे दी। बड़ी बहू ने ज्येष्ठ माह के गणेश चौथ का व्रत किया और भगवान गणेश से प्रार्थना की कि हे गणेश भगवान, हे चौथ माता, मुझसे या मेरे परिवार से कोई गलती हुई है तो क्षमा करें और मुझे मेरे पुत्र से वापस मिलवा देवें। बड़ी बहू के ज्येष्ठ मास के गणेश चौथ का व्रत करने से भगवान गणेश प्रसन्न हुए और उन्होंने एक ब्राह्मण का रूप बनाया और जयदेव ब्राह्मण के घर आए। बड़ी बहू और उसकी सास ने बड़ी श्रद्धा और प्रेम के साथ ब्राह्मण को भोजन कराया। गणेश भगवान जो बूढ़े ब्राह्मण के वेश में उनके घर आए थे, भोजन करने के बाद उन्होंने बड़ी बहू को आशीर्वाद दिया कि पुत्री, शाम तक तुम्हारा पुत्र वापस तुम्हारे घर आ जाएगा। और जाते जाते उन्होंने उनके घर को ठोकर मारी तो उनका घर नौखंडी मकान में बदल गया और वो अंतर्ध्यान हो गए। इस तरह अचानक से ब्राह्मण के अंतर्ध्यान होने से सास और बड़ी बहू अचंभित रह गए। वो समझ गए कि वह बूढ़ा ब्राह्मण और कोई नहीं, स्वयं गणेश भगवान थे। तभी दरवाजे पर उनका खोया हुआ पुत्र भी वापस आ गया। सास, ससुर और बड़ी बहू ने अपने बच्चे को गले से लगा लिया। तब उसकी सास ने अपनी सभी बहुओं से कहा कि आज से तुम सभी हर महीने की गणेश चौथ का व्रत करो और बारह महीने की चौथ करने के बाद हम उसका उद्यापन भी करेंगे। इस तरह सभी ने हर महीने की चौथ का व्रत किया और बारह महीने की चौथ करने के बाद उन्होंने व्रत का उद्यापन किया। उद्यापन करने के बाद बड़ी बहू के पुत्र के लिए बहुत सुंदर रिश्ता आया। बहुत पैसे वाले घर की एक संस्कारी बहू उनके घर आई और धूमधाम से उन्होंने अपने पुत्र का विवाह कर दिया और साल भर बाद ही उन्हें एक सुंदर पोता भी हुआ। अब उनकी सास सोने की सीढ़ी चढ़ चुकी थी और उन्होंने सोने की नसीनी मंदिर में दान करी। सास ससुर ने सभी को कहा, नई बहू भी हर महीने की गणेश चौथ का व्रत करे। अब उनके घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। भगवान गणेश और चौथ माता का उनके ऊपर हमेशा आशीर्वाद बना रहा। जहो गणेश भगवान की, जहो चौथ माता की। रात्रि को चंद्रमा को अर्घ्य देते समय हमें बोलना चाहिए, चांदा हेलो उगियो, हरिया बांस कटाए, साजन उबा बारने, आँखा पाती लाए, सोना किसी सांकली, गले मोत्या रोहार, जेठ चौथ का चांद न अर्घ देवता, जीवो वीर भरतार। इस प्रकार चंद्रमा को अर्घ्य देते समय बोला जाता है। इस तरह आज मैंने आपको जेठ मास की गणेश चौथ की व्रत कथा सुनाई और चंद्रमा को अर्घ्य देते समय क्या बोलते हैं वो बताया। अगर आपको ये कथा अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो गणेश भगवान की, जय हो चौथ माता की जरूर लिखें। भगवान आप सबकी सभी मनोकामनाएं जरूर पूरी करेंगे। धन्यवाद।